अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to Tarannum's Kitchen and Vlogs. तो आज की रेसिपी में हम बनाने वाले हैं ये डिलीशियस सा Ramzan special starter chicken chutney kabab. तो चलिए रेसिपी देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये 200 ग्राम बोनलेस चिकन ले लेंगे, इसे चॉपर में ऐड करते जाएंगे। और अगर आपके पास चॉपर नहीं तो आप लोग मिक्सर मिक्सर का भी यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद अभी हम ऐड करेंगे half tablespoon ginger garlic paste, यानी कि आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला, वन फोर्थ टी स्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, one fourth teaspoon black pepper powder, काली मिर्च का पाउडर यूज़ करेंगे, वन फोर्थ टी स्पून चाट मसाला, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना। और आधा चम्मच चिल्ली फ्लेक्स ऐड करेंगे, दो बड़े चम्मच ये बिरिस्ता है प्याज का, और दो बड़े चम्मच ब्रेड क्रम्स का यूज़ करेंगे हम। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार हरी मिर्च। आप लोग तीखा और नमक आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना। अभी इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और पुदीना ऐड कर देंगे और अभी हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। इसे अच्छे से कीमे जैसा जो होता है टेक्सचर वैसा बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और एकदम बारीक कर लेंगे। अभी हम इसमें आधा लेमन स्क्वीज़ कर लेंगे। लेमन स्क्वीज़ करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी इसके बाद हम जो है chutney की प्रिपरेशन कर लेंगे। हमारा चिकन मैरिनेशन हो गया है कंप्लीट। अब जो उसकी अंदर फीलिंग होगी chutney की, उसके लिए सबसे पहले हम एक जार में तीन से चार लहसुन की कलियाँ, चार से पाँच हरी मिर्च, तीखा आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना, ए, थोड़ा हरा धनिया और पुदीना ऐड कर देंगे, पाव चम्मच नमक ऐड कर देंगे, नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना, और वन फोर टीस्पून चाट मसाला ऐड कर देंगे, हाफ टेबल स्पून लेमन जूस, और इसमें थोड़ा सा उसी में डालकर जिसमें लेमन जूस था उसी में थोड़ा सा पानी डालकर इसमें ऐड कर देंगे। और इसका इसकी जो है chutney हम रेडी कर लेंगे। देखिए इस तरह से। इसमें पानी का ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, बस उतना ही पानी डालेंगे क्योंकि ये थोड़ी थिक होगी थिक होगी। और अभी हम ये एक चीज़ क्यूब है उससे हम लोगों ने ग्रेट करके ले लिए हैं। अभी इसमें हम एक बड़े चम्मच के करीब मेयोनीस ऐड कर देंगे। और जो हमने ये chutney प्रिपेयर किए थे वो एक चम्मच ऐड करेंगे।
एक बड़ा चम्मच, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीखा और नमक अब आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना है। देखिए इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये भी रेडी हो गया है हमारा अंदर की जो फीलिंग करनी है हमें उसके। अभी हम कबाब के जो है शेप दे जाएंगे। पहले इसे फ्लैट कर लेंगे। आप लोग हाथों पे पानी या ऑयल का यूज़ कर लें। फिर इसके अंदर जो हमने फीलिंग प्रिपेयर की थी मेयोनीज़ और chutney वाली, वो इसमें थोड़ी सी ऐड करके इसे अच्छे से एक कबाब का शेप देते जाएंगे और ऐसे ही हम सारे बना लेंगे। इसमें थोड़ा ब्रेड क्रम्स एक प्लेट में ले लेंगे, आप कोई भी बाउल में या प्लेट में ले लें। इसमें थोड़ा सा ग्रीन Food कलर ऐड कर देंगे, ऑप्शनल है, आप लोग चाहें तो यूज़ करें या नहीं भी। और अब हम एक एक करके एग में डिप करते जाएंगे। एग में जो है वो थोड़ा सा नमक भी यूज़ कर उसमें ऐड करके हम लोगों ने उसे फेंट लिए थे। और अभी हम इसे पहले एग में डिप करने के बाद हम ये ब्रेड क्रम्स में कोट करते जाएंगे और ऐसे ही एक एक करके हम बना लेंगे। और आप लोग इस स्टेज पर इसे फ्रीज़ भी कर सकते हो, स्टोर करके भी रख सकते हो। उसके बाद अभी हम इसे अच्छे से ऑयल जब गर्म हो जाए तो इसे हम फ्राई कर लेंगे। और इसे फ्राई हम लो टू मीडियम हीट पे करेंगे क्योंकि ये पूरे कच्चे हैं कि अच्छे से अंदर तक चिकन हमारा पक जाए, इसलिए लो टू मीडियम हीट पे करेंगे। और इसे फ्लिप कर देंगे एक तरफ से। ये जब हो जाए चार से पाँच मिनट, चार से पाँच मिनट, टोटल आठ से दस मिनट में जो है वो दोनों तरफ से पक जाएंगे। अच्छे से इसे फ्लिप कर लेंगे। देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा इसमें कलर आ गया है। इस तरह से जब कलर आ जाए, दूसरी तरफ भी पक जाए तो अभी हम इसे निकाल लेंगे एक एक करके। और इसे अभी हम सर्व करेंगे। इसे आप लोग chutney या केचप के साथ सर्व करें। और अगर आप लोगों को हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।